Hello friends, welcome to my channel. आजकल सर्दियाँ चल रही है ना तो आज सर्दियों में नया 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 पराठा बनाने में सबको अच्छा लगता है। आज हमने पालक के पराठे बनाए हैं। चलिए आइए बनाते हैं। सबसे पहले हमने पालक को धो लिया है तीन चार पानी से। उसके बाद उसको हमने बॉयल करने के लिए रख दिया है। जब हमारी पालक बॉयल हो गई है तो उसको ग्राइंडर में डालकर उसको पीस लेंगे। मैंने ग्राइंडर में पालक डाली है उबली हुई, धनिया पत्ती डाली है, तीन चार कली लहसुन डाला है और अपने हिसाब से मिर्चा डाली जितने आपको मिर्चें खाने हो। और फिर उसके बाद में मैंने तसले में एक कटोरी आटा, आधी कटोरी मैदा और पिसी हुई पालक को उसमें फिर नमक डालेंगे। अगर आप थोड़ा सा रिफाइंड डालना चाहती हैं तो रिफाइंड डाल दीजिए, नहीं तो उसको हल्के हाथों से ऐसे ही सान लीजिए। अगर दूध डाल के सानेंगी तो और सॉफ्ट बनेगा। मैंने तो हल्का सा दूध डाला है और ऐसे पानी से सान ले रहे हैं। ये आटा ये आटा हमारा गेहूँ का ही आटा है, चक्की फ्रेश। मेरा आटा गुथ गया है, उसको मैं एक किनारे साइड में रख देंगे पाँच मिनट के रेस्ट करने के लिए। ये पनीर है, इसको पनीर को आप चाहें तो कद्दूकस कर सकती हैं। मैंने ऐसे हाथ से मैश कर लिया, उसमें कटी हुई प्याज, कटे हुए हरे हरे मिर्च, हरी धनिया, चाट मसाला और गरम मसाला और नमक डालकर आपस में मिला लेंगे। ये देखिए हमारी स्टफिंग, जो पराठे में स्टफिंग स्टफिंग भरनी है वो हमारी बनके तैयार हो गई। अब आटा हमारा सेट हो गया है। इसकी छुप मन चाहे आकार की लोइया बनाकर, मन चाहे आकार की लोइया बनाकर उसमें देखिए उसको ऐसे ऐसे करके हाथों से जो ये स्टफिंग तैयार की है इसको इसी पराठे में, आटे में भर लेंगे और उसको बेल लेंगे। आप अगर बड़ा पराठा खाना चाहती हैं तो बड़ा बना लीजिए, अगर छोटा खाना चाहती हैं तो छोटा बना लीजिए। ये देखिए हल्का हल्का बेलन से बेलेंगे। और जब भी पराठा भरने वाले पराठे बनाते हैं तो आटा टाइट नहीं सानते, हमेशा आटा थोड़ा ढीला सानते जिससे पराठा आसानी से बिल जाए। देखिए हमने थोड़ा सा मक्खन, अगर आप चाहें तो घी से भी सेक सकती हैं, बटर से भी सेक सकती हैं। मैंने थोड़ा सा मक्खन डाल के, बटर डाल के पराठे को हम सेक रहे हैं। एक तरह जब हमारा पराठा हल्का सिक जाएगा तो उसको पलट देंगे।
बहुत आँच तेज़ नहीं रखेंगे, अगर तेज़ रख दो तो पराठा जल्दी से जल जल जाता है। उसको धीमे धीमे हाथ में आँच में कुरकुरा होने तक सेकेंगे। ये देखिए, फिर अगर आप बहुत ज़्यादा मन हो घी जब ज़्यादा लगाइए, मन हो हल्का हल्का लगाइए। ये देखिए हमारा पराठा सिक रहा है। सर्दियों में तो वैसे भी पराठे खाने का आनंद ही अलग होता है। चाहे आप किसी भी सब्ज़ी के बनाइए, किसी मेथी के बनाइए, पालक के बनाइए, बथुए के बनाइए, चाहे तो आप स्टफिंग करके बनाइए या ऐसे ही बनाइए। आज हमने Palak Paneer Paratha बनाया है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करिए, हमको सपोर्ट करिए। ये देखिए हमारा गर्मा गर्म पराठा बस बनकर है तैयार। अब इसी तरीके से हम सारे पे जितने परा लोइयाँ हमने काटी हैं, सब लोइयों का पराठा बना लेंगे। ये देखिए इसमें भी हम उसी तरीके से घी लगाएंगे, इसमें भी। ये देखिए हमारा पराठा धीमे धीमे फूल रहा है। पराठा जितना ही अच्छा सिका होता है उतना ही अच्छा खाने में अच्छा लगता है। प्लीज़ हमको भी कमेंट करके बताइए आपको हमारे, हमारा चैनल कैसा लगता है, हम, हम का, हम जो बनाते हैं आपको पसंद आता है या नहीं। ये देखिए हमारा पराठा बनकर है तैयार। आप चाहे तो इसमें मक्खन और डाल लीजिए, ऊपर से डालिए और खाइए, मज़े लीजिए। ये देखिए, ये देखो, लग रहा है ना देखने में डिलीशियस पराठा, उतना ही खाने में मज़ेदार। Thanks for watching.